नमस्कार दोस्तों, आज बात करते हैं Seeram Electrolytes Test. दोस्तों, ये टेस्ट बहुत ही कंपलसरी होता है। जब हमारी बॉडी में उल्टी, दस्त, किडनी या अदर कोई भी बीमारी अगर इस टाइप की होती है जो हमारे असंतुलित कर देती है बॉडी को, तो उस कंडीशंस में डॉक्टर एडवाइस देते हैं कि सीरम इलेक्ट्रोलाइट्स का टेस्ट कराइए। आज हम इस टेस्ट की पूर्ण रूप से और विस्तृत जानकारी देंगे। तो दोस्तों, मेरा नाम सी बी सिंह और आप देख रहे हैं Rudra Eye and Health Care YouTube channel. तो दोस्तों, हम शुरू करते हैं कि इलेक्ट्रोलाइट्स क्या होते हैं। आयन जो शरीर का होमियोस्टेसिस बनाए रखते हैं। यह टेस्ट करने के लिए डॉक्टर क्यों कहते हैं? यदि पेशेंट को इलेक्ट्रोलाइट्स असंतुलित करने वाली बीमारी हो, जैसे उल्टी, दस्त, किडनी और हृदय रोगों में, यदि पेशेंट को सिहरन अथवा फ्रेम्स हो। कौन सी बीमारियों की वजह से सीरम इलेक्ट्रोलाइट्स के स्तर बदल सकते हैं? यदि पेशेंट को कोई किडनी का रोग है, दिल की कोई बीमारी है, डायबिटीज़ है, यह टेस्ट कैसे किया जाता है? यह टेस्ट के लिए रक्त ब्लड का नमूना लिया जाता है। हमारा शरीर इलेक्ट्रोलाइट्स का समतोल क्यों बनाए रखता है? शरीर में द्रव पदार्थ और पीएच का सम समतोल इलेक्ट्रोलाइट्स के समतोल पर निर्भर करता है। इलेक्ट्रोलाइट्स का समतोल कोशिकाओं को सही तरह से कार्य करने में सहायता करता है। यह टेस्ट में कौन-कौन से इलेक्ट्रोलाइट्स के स्तर देखे जाते हैं? Sodium, potassium, chloride, bicarbonate, calcium. क्या दवाइयाँ खाने से सीरम इलेक्ट्रोलाइट्स के स्तर पर असर पड़ता है? तो इसका आंसर है हाँ। बहुत सी दवाइयाँ जैसे स्टेरॉयड, ओरल कंट्रासेप्टिक दवाइयाँ, लैक्सेटिव, एंटी डिप्रेसेंट, मूत्रवर्धक दवाइयाँ, रक्तचाप की दवाइयाँ। क्या इस टेस्ट से पहले कोई खास तैयारी या सूचना दी जाती है? हाँ, इस टेस्ट के लिए सुबह का खाली पेट होना ज़रूरी है। ये सैंपल आपका खाली पेट ही लिया जाता है तो आपका रिजल्ट बेटर आता है। दोस्तों, अगर ये जानकारी, अगर ये वीडियो आपको यूज़फुल अच्छी लगती है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हेल्थ से रिलेटेड blood test या अदर कोई भी आई से रिलेटेड या अदर कोई भी डिसीज समय समय पर सभी की वीडियो आपको इस चैनल पर, इस यूट्यूब के माध्यम से आपको समय समय पर अवगत कराते रहेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।